नहीं, केवल एकमात्र ऐसा मैच मुझे दिखा जो कि ग्रैंड लीग के लिए आज अच्छा है। तो आज अपन केवल इसी मैच को कवर करने वाले हैं और इस मैच में दोस्तों अपन अच्छे विन करने की कोशिश करेंगे। इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट ग्रैंड लीग प्लेयर्स बताने वाला हूं जो कि आज आपको जीएल में अच्छा विन करवा सकते हैं। वीडियो को पूरा जरूर देखना दोस्तों, आप भी मल्टीपल टीम क्रिएट करके इस मैच में ग्रैंड लीग खेल के अच्छा खासा विन कर सकते हो। साथ ही साथ स्मॉल लीग अगर आप खेल रहे हो तो स्मॉल लीग के हिसाब से भी कौन कौन से इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे, सेफ प्लेयर रहेंगे जिनको आज अपन ले सकते हैं, इस वीडियो में आपको वो चीज़ भी पता पड़ जाएगी। तो वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत करिएगा, पूरा ज़रूर देख लीजिएगा दोस्तों। यहाँ पर दोस्तों दोनों टीमों का फॉर्म देख सकते हो, रिसेंटली फॉर्म क्या चल रहा है। इसके अलावा मैच जो खेला जाएगा सिविल सर्विस क्रिकेट क्लब स्टॉर्टमोंट और बेलफास्ट में खेला जाने वाला है। इस वेन्यू में दोस्तों अभी मतलब अभी तक तीन मैचेस खेले जा चुके हैं और ये जो मैच रहेगा इस वेन्यू में पहला मैच खेला जाने वाला है। विकेट जो रहती है बैलेंस्ड रहती है, पेसर्स को मदद मिलती है, वेदर थोड़ा सा रेनी रहेगा। एवरेज जो रहता है दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा लो स्कोरिंग जैसे ज़्यादा होते हैं। टोटल यहाँ पर सैंतालीस विकेट गिरे, उसमें से चौंतीस विकेट पेसर्स ने और स्पिनरों ने तेरह ही विकेट निकाले, यानी कि पेसर्स को काफ़ी ज़्यादा मदद मिलती है इस वेन्यू पे। तो ये चीज़ आपको नोट करना है और ये चीज़ ध्यान में रख के अपनी टीम क्रिएट करना है। सीरीज में दोस्तों नॉर्थर्न नाइट अपने दो मैचेस खेल चुकी है, जिसमें एक मैच जीती है और एक मैच हारी है। वहीं मंस्टर रेड की बात करूँ तो इन्होंने दोस्तों लास्ट जो मैच खेला है उसमें विन करके आ रहे हैं। इसके अलावा वेन्यू के बारे में अपन थोड़ी और डिटेल में बात करें दोस्तों तो सत्रह ओडीआई इंटरनेशनल मैचेस यहाँ पर खेलेगा, जिसमें नौ मैचेस पहले बैटिंग करते हुए चेस करते हुए सात मैचेस विन करेगा दोस्तों। हेड टू हेड रिकॉर्ड देखोगे दोनों टीम के बीच में चार हेड टू टोटल हुए, जिसमें एक मैच नो रिजल्ट वाला निकला है। बाकी दोस्तों तीनों जो मैच रहे वो मंस्टर मंस्टर रेड्स रेड्स ने विन करा है दोस्तों। इसके अलावा लाइटनिंग सॉरी मंस्टर की प्लेइंग इलेवन की बात करें तो रोस अडायर आपको ओपन करते हुए दिखेंगे रोहान प्रिटोरियस के साथ। रोस अडायर लास्ट मैच में कुछ खास कर नहीं पाए, लेकिन रोहान प्रिटोरियस ने बॉलिंग में भी काफ़ी तगड़ी परफॉर्मेंस दी और बैटिंग में भी काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी। दोस्तों इस मैच में आपको एक नया प्लेयर आते हुए दिख सकता है, वो है मार्क अडायर। सो अगर मार्क अडायर आएंगे तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे इस मैच में और काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक भी रहने वाले हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए सबसे सेफ और सबसे best option small league point of view से हो जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जेम एक कॉलन है, अगर ये बैक करेंगे तो ये आपको ओपन करते हुए दिखते दिख सकते हैं और ये भी एक अच्छे प्लेयर है दोस्तों, इंटरनेशनल प्लेयर है। सो ये भी इस मैच में खेलें तो आप इनको ट्राई कर सकते हो। फिलहाल दोस्तों लास्ट मैच के अकॉर्डिंगली प्लेइंग इलेवन जमाइए, क्योंकि कुछ ज़्यादा न्यूज़ेस नहीं मिल पाई है, बट मोस्टली इस मैच में मार्क अडायर आपको खेलते हुए दिखने चाहिए दोस्तों। इसके अलावा जॉन मेचेंट है, इनके कोई खास इतने रिकॉर्ड है नहीं। चैट चार्मिकल रिसेंटली कुछ मैचेस में खेले हैं, अच्छी परफॉर्मेंस है, दो मैचों में नब्बे प्लस स्कोर कर चुके हैं। सो अच्छे प्लेयर है, इनको आप लेके चल सकते हो। इसके अलावा यहाँ से रोहान प्रिटोरियस मस्ट पिक रहेंगे दोस्तों। मॉर्गन टोपिन इतने कोई खास रिकॉर्ड है नहीं, बट लास्ट इसमें थोड़ा सा अच्छा नॉक खेला है। नील रॉक जरूर अच्छे प्लेयर है, इनको आप लेके चल सकते हो, टीम के कैप्टन प्लस विकेट कीपिंग भी कर रहे हैं। थियो वैन व्यूरेन की बात करूँ तो रिसेंटली बैटिंग में कुछ खास स्टेट्स नहीं है, बॉलिंग करते हैं लेकिन ऊपर बैटिंग करेंगे तो थोड़ा बहुत स्कोर कर इनसे आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। सात मैचों में दो विकेट निकाले थे। इस वेन्यू पे स्पिनरों को ज़्यादा मदद नहीं है और ये स्पिन बॉलर ही है दोस्तों। इसके अलावा टायरोन क्योन है जिसने नौ नौ ओवर की गेंदबाजी में दो विकेट निकाले थे, लास्ट में परफॉर्मेंस अच्छी रही थी और एक अच्छे प्लेयर रहेंगे, सेफ रहेंगे, लेके चल सकते हो आप इनको। थॉमस मेयर्स की जगह पे दोस्तों मार्क अडायर खेलते हैं, आपको देख सकते हैं। थॉमस मेयर्स ओपन में बॉलिंग करते हैं प्लस डेथ में बॉलिंग करते हैं। सो मोस्टली इनकी जगह पे आप मार्क अडायर वो काम करते हो, आपको दिख सकते हैं इस मैच में।
मैथ्यू हमस्प्रे की बात करूँ, मिडिल में बॉलिंग करते हैं, स्पिन बॉलर दोस्तों, इस वेन्यू पे इतनी में हेल्प नहीं मिलेगी तो हो सकता है इनको ओवर्स भी डिवाइड हो सकते हैं। मैथ्यू फॉस्टर की बात करूँ तो मिडिल में बॉलिंग करते हैं, लेकिन अच्छे परफॉर्मेंस इनके लास्ट में रही थी। ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो आप इन पर रिस्क ले सकते हो क्योंकि अभी हाईली सिलेक्टेड रहने वाले हैं। So small league point of view से तो इनको ले सकते हो, लेकिन ग्रैंड लीग में आप इन पर रिस्क लेके चल सकते हो। अब अपन देख लीजिए दोस्तों इनमें कौन कौन से मस्ट पिक रहेंगे small league point of view से। तो यहाँ से रोहन प्रिटोरियस, यहाँ पर दोस्तों देखोगे मार्क अगर खेलेंगे तो मस्ट पिक रहेंगे। बॉलिंग में आप चाहो तो मैथ्यू फोस्टर को पिक कर सकते हो, टायरोन क्योन को पिक कर सकते हो क्योंकि इन्होंने बॉलिंग भी पूरी करी थी और थोड़ा बहुत बैटिंग में भी इनका ऑर्डर ऊपर है तो बैटिंग से भी पॉइंट दिला सकते हैं। नील रॉक भी एक अच्छे प्लेयर रहेंगे, सेफ रहेंगे, इनको आप लेना चाहो तो बिल्कुल ले सकते हो। लास्ट इसमें अच्छे टच में भी दिख रहे थे ये। स्क्वाड डिटेल देख लेते हैं दोस्तों नॉर्थर्न नाइट की क्या रही है, तो इससे आपको और क्लियर हो जाएगा कि प्लेयर्स का रिसेंटली फॉर्म क्या चल रहा है और इनको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। रोस एडायर का देखोगे तो इन्होंने दोस्तों दो अच्छी नॉक खेली, एक सौ ग्यारह और पैंसठ रन की, बाकी दस मैचों में इतना कुछ खास परफॉर्मेंस रहा नहीं है। टोटल ओवरऑल इक्कीस ओडीडी मैच खेले हैं, तीन सौ अट्ठानवे रन है इनके, चौबीस का ही औसत रहता है और कभी कभी बॉलिंग भी कर लेते हैं पार्ट टाइमर। इसके अलावा दोस्तों रुहान प्रिटोरियस काफ़ी अच्छे प्लेयर है और कंसिस्टेंट है ये भी। इनकी परफॉर्मेंस देखोगे आप तो पिछले कुछ मैचेस में अच्छी परफॉर्मेंस रही है और बैटिंग बॉलिंग कहीं ना कहीं से पॉइंट दिला ही जाएंगे दोस्तों। तो ये एक सेफ प्लेयर रहेंगे जिनको आप बिल्कुल लेके चल सकते हो। तीस का इनका औसत रहता है, सत्तर मैचों में एक सौ सत्रह सौ पंद्रह रन बना चुके हैं और इकतीस विकेट भी निकाल चुके हैं। जॉन मैचेंट की बात करूँ तो केवल तीन ही मैच खेले जिसमें सैंतालीस रन बना पाए हैं और इन्होंने दोस्तों पिछले दस मैचों में एक अच्छी नॉक खेली है तिरासी रन की। इसके अलावा चेट चार्मिकल की बात करें तो तिरयालीस इधर भी तिरयालीस इधर तिहत्तर रन बनाए हैं। दो मैचों में छियासी रन बना चुके हैं, फोर्टी थ्री का औसत है। तो चेट चार्मिकल आप इनको जीएल में ले सकते हो, मल्टीपल टीमों में ट्राई कर सकते हो। मॉर्गन टॉपिन की बात करें तो लास्ट मैच में अच्छी नॉक खेली थी। इसके अलावा दोस्तों इतने कोई अच्छे फॉर्म में नहीं है और इतने कोई खास इनके रिकॉर्ड भी नहीं है, तो इजीली ड्रॉप कर सकते हो। यहाँ पर नील रॉक की बात करेंगे तो इनकी परफॉर्मेंस अच्छी रही है, पिछले दस मैचों में कुछ अच्छी बेहतरीन पारियां इन्होंने खेली है। टोटल ओवरऑल अट्ठाईस का औसत रहता है, बट रिसेंटली फॉर्म में है तो बिल्कुल आप इनका यूज़ कर सकते हो। थियोन वेन व्यूरेन की बात करूँ तो पिछले दस मैचों में बैटिंग में तो कुछ खास करा नहीं है, लेकिन बॉलिंग में इनके रिकॉर्ड अच्छे रहे हैं दोस्तों, तो इनको ले सकते हो। सेफ प्लेयर है, अच्छे विकेट टेकर बॉलर है, बट थोड़ा सा स्पिनर है तो इस वेन्यू पे इतने इफेक्टिव शायद ना साबित हो। सेकंड इनिंग में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं। टायरन क्यूएन की बात करूँ, इनके स्टेट देख लो कुछ इस तरीके से रहे हैं दोस्तों। ये बॉलर है, राइट आर्म मीडियम फास्ट बॉलिंग करते हैं। इन्होंने पिछले कुछ मैचेस से फ्लॉप ही जा रहे हैं, लास्ट इसमें ज़रूर इनको दो विकेट मिले और ओवर भी इन्होंने अच्छे खासे डाले थे, सो बिल्कुल ले सकते हो। इनके स्टेट देखोगे तो इतना कोई खास इंप्रेसिव स्टेट्स है नहीं दोस्तों। चौबीस मैचों में ग्यारह विकेट है। स्मॉल लीग में डेफिनेटली रिस्की रहने वाले हैं, ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हो। थॉमस मेयर्स की बात करूँ सो इनके स्टेट्स को इस तरीके से सात मैचों में आठ विकेट इन्होंने निकाले हैं। हो सकता है कि मार्क अडायर खेले तो इनको रिप्लेस कर सकते हैं दोस्तों।
Matthew Humphrey slow left arm orthodox spin bowler का बॉलिंग करते हैं। ओडीडी में नौ मैचों में ग्यारह सात विकेट निकाल चुके हैं। मैथ्यू फ्रॉस्ट की बात करें तो ग्यारह मैचों में दोस्तों दस विकेट है, right arm medium fast bowling करते हैं। इनका रिसेंटली परफॉर्मेंस देखोगे तो अच्छी रही है, पिछले मैच में भी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दी है। मार्क अडायर का फॉर्म काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है और दोस्तों ये हिटिंग भी कर लेते हैं, बैटिंग भी अच्छी खासी कर लेते हैं। आपको बता दूं लास्ट जो हेड टू हेड खेला था उसमें मार्क अडायर ने दोस्तों हंड्रेड प्लस स्कोर भी करा था सामने वाली टीम के अगेंस्ट, तो ध्यान रखना बैटिंग भी अच्छी कर सकते हैं। पिछले हेड टू हेड में सौ प्लस स्कोर इन्होंने करा था, ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। पॉल स्टिलिंग शायद ना ही खेलते हुए देखें क्योंकि ये इंग्लिश टी ट्वेंटी ब्लास्ट में बिजी हैं, सो मेरे हिसाब से शायद ही खेलते हुए आपको दिखने चाहिए दोस्तों। अब एक प्लेयर है जिसको चांस मिल सकता है वो है जेम्स मैकोगन, ठीक है, इंपॉर्टेंट प्लेयर है और खेलना चाहिए, वैसे हो सकता है अवेलेबल ना हो या इनको कुछ कहीं और हो, इस कारण से शायद नहीं खेल पाए थे पिछला मैच, लेकिन ये अच्छे प्लेयर है और मोस्टली अगर अवेलेबल होंगे तो आपको ओपन करते हुए भी देख सकते हैं। एक और इंपॉर्टेंट प्लेयर है दोस्तों जेस जोस मनीली, इन्होंने लास्ट हेड टू हेड खेला था और हेड टू हेड में इनकी परफॉर्मेंस काफ़ी तगड़ी रही थी। बॉलर काफ़ी अच्छे हैं, लास्ट टेस्ट में नहीं खेले थे, अगर टीम मौका देती है तो ये भी एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे। और फिर दोस्तों ये क्या करेंगे, मार्क अडायर के साथ ओपन में बॉलिंग करेंगे और ओपन प्लस डेथ में आपको बॉलिंग करते दिखेंगे, तो ओपन और डेथ का एडवांटेज इनके पास रहने वाला है, अगर ये खेलते हैं तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे। मंस्टर रेड्स की बात कर लेते हैं, मूरे कॉमिस दोस्तों पैंतीस और सिक्सटी सेवन रन बना के आ रहे हैं, अच्छे प्लेयर है, कंसिस्टेंट है, मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, कंसिस्टेंसी के साथ पारियाँ खेलते हैं दोस्तों। एलिस्टर फ्रॉस्ट ने लास्ट में फिफ्टी प्लस नॉक के लिए प्लस बीस रन भी बनाए, यहाँ पर मैं पचास लिखना भूल गया, लेकिन पचास इन्होंने मारे हैं दोस्तों। इसके अलावा ट्रायोन केन की बात करूँ तो तिरासी प्लस तीन विकेट काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। अब स्मॉल लीग में ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो इन पर रिस्क जरूर लेके चलना दोस्तों, कुछ टीमों में ज़रूर ड्रॉप करना क्योंकि बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस देके जा रहे हैं और नेक्स्ट मैच में मेरे हिसाब से फ्लॉप जाएंगे दोस्तों ये। तो grand league point of view से ये टिप ध्यान रखना, इस मैच में अच्छा चले तो नेक्स्ट मैच में फ्लॉप होंगे, तो जीएल में रिस्क लेके चलना। इसका एक रीज़न ये भी रहता है क्योंकि अब मैक्सिमम लोग इनको टीम में लेंगे और बहुत से लोग इनको सीधे सीधे कैप्टन बनाने वाले हैं, बहुत ही हाईली सिलेक्टेड हैं। तो ग्रैंड लीग में अगर ये फ्लॉप होते हैं दोस्तों तो अपने लिए जीएल लगने के चांसेस हाई हो जाएंगे। So grand league point of view से ये अपने लिए रिस्की रहेंगे, स्मॉल लीग में ज़रूर लेके चल सकते हो। इसके अलावा कर्टिस कैम्पर लास्ट मैच में बॉलिंग में अच्छा करा था बट बैटिंग में जीरो पे आउट हुए, तो ध्यान रखना ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है और ये भी मस्ट पिक रहते हैं। स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में आप लेके चल सकते हो उनको मैक्सिमम टीमों में। पीटर मुरे की भी लास्ट मैच में अच्छी नॉक आई है सिक्सटी नाइन रन की, इन पर रिस्क ले सकते हो, लेकिन सामने वाली टीम के नील रॉक ने इनसे भी अच्छी परफॉर्मेंस दी है। सो विकेट कीपिंग में इनको दोनों को आप किसी टीम में ट्राई कर सकते हो, किसी टीम में एक प्लेयर लिया एक प्लेयर ड्रॉप करा, इस तरीके से रोटेशन घुमा सकते हो। बैटिंग ऑर्डर दोनों का लगभग एक जैसा है और प्लेयर भी लगभग एक जैसे खेलते हैं, लेकिन दोस्तों नील रॉक थोड़े नए प्लेयर है और पीटर मुरे काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस रखते हैं। गैरेट डेलनी की परफॉर्मेंस को जिस तरीके से बैटिंग बॉलिंग दोनों में कुछ खास कर नहीं पाए थे, इस मैच में इंपॉर्टेंट साबित हो सकते हैं क्योंकि पिछले हेड टू हेड में इनकी 50 प्लस स्कोर रहा है दोस्तों, तो ध्यान रखना इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। इस मैच में आप इनको कैप्टन जरूर ट्राई कर सकते हो। ब्रेंडन क्रूगर लास्ट मैच में ओपन करने नहीं आए थे, इसके पहले वाले में ओपन करा था, एलिस्टर फ्रॉस्ट वन डाउन आए थे, लेकिन पिछले मैच में इनकी बैटिंग बहुत ही नीचे कर दी गई थी। एम वेल्डन को चांस दिए गए जिससे केवल दो ओवर की गेंदबाजी कराई गई, सो रिस्की रहेंगे और इनको रिप्लेस भी किया जा सकता है मैथ्यू मैटफोर्ड माइकल फ्रोस्ट की जगह पे या फिर फिन कैथरवुड के साथ। ये तीनों प्लेयर फर्स्ट मैच में तो खेले थे, लेकिन सेकंड मैच में इनको हटा दिया गया था और इनकी जगह तीन नए नए प्लेयर्स आए थे दोस्तों। इसके अलावा लियाम मैकार्थी के बारे में मैंने आपको बताया था, इंपॉर्टेंट रहेंगे और ओपन डेथ का इनके पास एक एडवांटेज रहता है दोस्तों। बेंजामिन वाइट इस वेन्यू पर इतने इफेक्टिव शायद ही साबित हो पाए। इसके अलावा माइकल ग्रेंगर है दोस्तों, जिनका मैंने बताया था कि ये दो प्लेयर इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं क्योंकि ओपन डेथ में बॉलिंग करेंगे। सो इन्होंने दोस्तों पिछले मैच में तीन विकेट निकाले और अपने लिए ग्रैंड लीग में बहुत ही अच्छी रैंक दिलवाई थी इन्होंने। इनके प्लेयरों की स्क्वाड डिटेल देख लेते हैं तो यहाँ पर एम कमिंस के रिकॉर्ड लिख रखे हैं, ब्रैंडन क्रोगर, एलिस्टर फ्रॉस्ट के रिकॉर्ड लिख रखे हैं, ये भी एक अच्छे प्लेयर हैं, इनको भी बिल्कुल ट्राई करना अगर आते हैं दोस्तों। एलिस्टर फ्रॉस्ट सॉरी ओपन में बैटिंग करते हैं, बॉलिंग नहीं कर रहे हैं, लेकिन कुछ ओवर की गेंदबाजी कर सकते हैं दोस्तों। ये ट्रायोन केन काफ़ी अच्छे प्लेयर है, स्मॉल लीग में मस्ट रहेंगे, ग्रैंड लीग में ज़रूर इजीली ड्रॉप कर सकते हो। और बाकी प्लेयरों के स्टेट्स को उस तरीके से आते जा रहे हैं आपके सामने, तो इनके स्टेट्स आप वीडियो को पोस्ट करके देख सकते हो दोस्तों। अपन फटाफट अब आगे चलते हैं, टीम देख लेते हैं क्या टीम क्रिएट कर सकते हैं। उससे पहले दोस्तों अगर आप टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े तो जरूर ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम की जो लिंक है नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल से जुड़ना काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि फाइनल अपडेट फाइनल टीम आपको यहीं पर मिलेगी दोस्तों। कल जो मैच था उसमें ग्रैंड लीग खेली थी मैंने आईपीएल के मैच में, small league sorry grand league की टीम ज्वाइन करी थी और दोस्तों टीम काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त थी। मैंने आपको वीडियो में सॉरी टेलीग्राम पर बता दिया था कि विजय शंकर काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करना है। ये मैसेज मैंने डाल दिया था दोस्तों टेलीग्राम पे, I hope आपने उसको ध्यान से दिया हो, देखा और उसको अपनी टीम में ट्राई कराओ। ये टीम मेरी काफ़ी तगड़ी थी, यहाँ पर हार्दिक पांड्या फ्लॉप गए थे, मोहम्मद सिराज के एक विकेट के कारण दोस्तों मैं हर लीग में नीचे आ गया था। अदरवाइज मेरी जो रैंक चल रही थी फर्स्ट ही चल रही थी दोस्तों इस टीम के सहारे। और शुभमन गिल कैप्टन थे, अगर वाइस कैप्टन भी आ, और कोई होता मेरा फैब सॉरी विराट कोहली होते तो इजीली दोस्तों बहुत अच्छे मार्जिन से मैं फर्स्ट इसमें आ जाता। इन दो लीग में तो स्पेशली आ ही जाता फर्स्ट। इसके अलावा दोस्तों ग्रैंड लीग की दो दो टीम में हर मैच में यहाँ पर डाल देता हूँ, तो अगर आप टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हो तो आप बहुत कुछ मिस कर जाओगे, इसलिए टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना। काफ़ी अच्छी अच्छी विनिंग रह रही है रिसेंट के टाइम में दोस्तों, ग्रैंड लीग में काफ़ी अच्छी विनिंग हो रही है क्योंकि लोगों ने आईपीएल में ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, ग्रैंड लीग वगैरह डोमेस्टिक मैचेस में बहुत कम ध्यान दे रहे हैं। तो इस कारण से दोस्तों अपनी विनिंग इतनी अच्छी हो पा रही है। और साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको जो कुछ इंपॉर्टेंट डिफरेंशियल प्लेयर्स बताता हूँ उनको अगर आप ट्राई करोगे तो डेफिनेटली अच्छी विनिंग होगी। और यहाँ पर आप मेरे जीएल के रैंक्स देख सकते हो कि पिछले कुछ मैचेस में क्या ज़बरदस्त की रैंक आ रही है। तो इसीलिए दोस्तों टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करना, टेलीग्राम की लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है, ज़रूर ज्वाइन कर लेना। और यूट्यूब चैनल के पूरे जो वीडियो रहते हैं डोमेस्टिक मैचेस के उनको पूरा देखा करो, क्योंकि दोस्तों पूरा देखोगे तो इस तरीके से जो मेरी रैंक आ रही है ग्रैंड लीग में उस तरीके से रैंक आप भी हासिल कर सकते हो। सबसे पहले स्मॉल लीग की टीम देख लेते हैं, उसके बाद आपको ग्रैंड लीग के कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर्स बताऊंगा दोस्तों। यहाँ पर ये दोनों प्लेयर अच्छे हैं, दोनों प्लेयरों का फॉर्म भी अच्छा चल रहा है, नील रॉक और पीटर मुरे दोस्तों। इनके ऊपर आपकी चॉइस रहेगी, किसी के साथ भी जा सकते हो। फिलहाल मैं एक्सपीरियंस के जा रहा हूँ, पीटर मुरे को ट्राई कर रहा हूँ।
यहाँ पर देखोगे एम कॉलिंस एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहते हैं, इनको ड्रॉप करना थोड़ा सा रिस्की हो जाएगा। और मैं जो भी टीम बना रहा हूँ दोस्तों इस तरीके से बना रहा हूँ कि आप अदर प्लेटफॉर्म पर अगर स्मॉल लीग खेलते हो तो ये टीम आप लगा सकते हो। तो तीन बैट्समैन लेना अपने लिए कंपलसरी रहेगा। तो एक चार चेट चार मिचल को ले रहा हूँ और यहाँ पर एम टॉपलिन को ले रहा हूँ दोस्तों। बाकी यहाँ से खेलने की पॉसिबिलिटी काफ़ी कम है अदर प्लेयर्स के, इस कारण से इन तीन को मैंने ट्राई करा है। Curtis Campher, Mark Adair mostly इस मैच में खेलते हुए दिखेंगे, गैरेट डेनली और यहाँ पर रूहान प्रिटोरियस को अपनी टीम में रखा है। तो ये मेरे दोस्तों चार ऑलराउंडर रहेंगे। आप यहाँ पर चाहो तो टी क्यून को रख सकते हो, लेकिन दोस्तों टी क्यून को रखोगे तो आपको यहाँ से किसी एक प्लेयर को ड्रॉप करना पड़ेगा, क्योंकि ये जो टीम बता रहा हूँ आपको अदर प्लेटफॉर्म के हिसाब से बता रहा हूँ, जहाँ पर मैक्सिमम चार ही ऑलराउंडर लेके चल सकते हो। तो ये चीज़ ध्यान रखना दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पर मैंने अपनी टीम में पेसर्स को ज़्यादा प्रीफर करूँगा, क्योंकि पेसर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं इस मैच में भी दोस्तों। तो यहाँ पर एम ग्रेंगर लूँगा, लियाम मैकार्टी को लूँगा और यहाँ पर दोस्तों मैंने इन, इन प्लेयर को ले लिया है। ट्रायोन केन तो काफ़ी मस्त है पिक रहने वाले हैं। तो टीम मेरी देखोगे कुछ इस तरीके से प्रीव्यू बन रहा है दोस्तों। कैप्टन की बात करूँ तो कैप्टन यहाँ पर मैं अपनी टीम में कर्टिस कैंपर को बनाऊंगा, बैटिंग बॉलिंग दोनों का एडवांटेज रहेगा। मार्क अडायर मेरे रहेंगे वाइस कैप्टन। या फिर आप रोटेशन भी घुमा सकते हो, मार्क अडायर को कैप कर सकते हो और कर्टिस कैंपर को वाइस कैप कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों ये अभी अच्छे फॉर्म में लास्ट में अच्छा करके आ रहे हैं। सो अगर आप इन्हीं के साथ जाना चाहते हो कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए तो इनको भी ट्राई कर सकते हो। दोस्तों ये छः ऐसे प्लेयर मैंने निकाले हैं जो कि काफ़ी डिफरेंशियल रह सकते हैं इस मैच में और इनका पर्सनल सिलेक्शन काफ़ी कम है दोस्तों। इस सीरीज़ में दोस्तों यहाँ पर ग्रेंगर ने लास्ट मैच में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया, लेकिन उसके बावजूद इनका पर्सनल सिलेक्शन देखोगे तो काफ़ी कम रहा है दोस्तों। यहाँ पर इनका पर्सनल सिलेक्शन देखो आप, इनको अभी भी लोगों ने कम ही ले रखा है। तो ये एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाले हैं, फिर से ओपन और डेथ का एडवांटेज रहेगा तो विकेट लेके जा सकते हैं। इसके अलावा एम फ्रॉस्ट दोस्तों, इनका भी लास्ट मैच काफ़ी ज़बरदस्त गया था, लेकिन इनका पर्सनल सिलेक्शन काफ़ी कम है, तो ये ग्रैंड लीग में एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे। एल मैकार्थी को भी कम ही लोगों ने लिया है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक इस मैच में साबित हो सकते हैं, तो इनको भी ज़रूर ट्राई कर लेना। जोश मैंने लिया, इसमें मुझे लग रहा है कि अगर इनको मौका मिले तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर है। ये आपको मार्क अडायर के साथ ओपन में बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, प्लस डेथ में बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, तो इनको कैप्टन ज़रूर ट्राई करना अगर जय मैनेली आते हैं दोस्तों टीम में तो। ऑलराउंडर सेक्शन में टी क्यून को रखा है, इन्होंने भी लास्ट में अच्छी परफॉर्मेंस दी, लेकिन पर्सनल सिलेक्शन काफ़ी कम है इनका, तो ये भी एक अच्छे ग्रैंड लीग वाले प्लेयर्स अपने लिए साबित होंगे दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पर दोस्तों ये ऐसे प्लेयर है चेट चार्मिकल, जिनके लास्ट के दो मैचेस में अच्छी नोक आई है, फोर्टी फोर्टी प्लस स्कोर करा है। सो इनसे आप फिर से एक्सपेक्टेशन रख सकते हो और इनको अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। तो ये ऐसे प्लेयर आपको बता रहा हूँ जिनका पर्सनल सिलेक्शन काफ़ी कम है और ग्रैंड लीग में डिफरेंशियल पिक्स रहने वाले हैं। तो ये छः प्लेयरों को रोटेट करिएगा, इन छः प्लेयरों को लेकर आप अपनी टीम क्रिएट कर सकते हो और ग्रैंड लीग में काफ़ी अच्छा विन कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो, साथ ही साथ यूट्यूब चैनल को जरूर ज्वाइन कर, ज्वाइन कर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन जरूर प्रेस करना ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे।